September we met.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज लेकर आई हूँ मैसेज आप सभी के लिए आपके पर्सन की तरफ से, समझ गए ना गाइस? तो मैसेज फ्रॉम योर पर्सन, वो आपको क्या कहना चाहते हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या आपको बताना चाहते हैं, उनके दिल की भावनाएँ क्या है, करंट एनर्जीज क्या है, है ना, उनके दिल और दिमाग में क्या चल रहा है। तो ये तमाम सारी बातें आप और आपके रिलेशनशिप को लेकर आपके पर्सन अभी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, इसी पर आज की हमारी pick a card reading हो रही है गाइस। और पाइल यहाँ पर मैंने रख दिए हैं आपके सामने, अल्फ़ाबेट्स है और स्टोन रखे हुए हैं, तो आपको जो पसंद है आप उसे सेलेक्ट कर लो। मैं काफ़ी दिनों बाद मैसेज फ्रॉम योर पर्सन वाली रीडिंग कर रही हूँ अपडेटेड, तो आई होप आप सभी को ये रेजोनेट हो और आई होप जो भी निकल कर आता है यहाँ पर वो इस इंसान की सच्ची भावनाएँ हो, ठीक है गाइज। तो चलिए पाइल नंबर वन में है ए से लेकर एम तक, जिनके पर्सन का नाम ए से लेकर एम तक आता है, इस दरमियान में आता है, तो आप पाइल नंबर वन को सेलेक्ट कर लीजिए। इसमें रखा हुआ है वाइट स्टोन, आप स्टोन भी सेलेक्ट कर सकते हो गाइस, समझ गए। पाइल नंबर टू में है एन से लेकर जेड तक, जी हाँ एन से लेकर जेड तक पाइल नंबर टू में अल्फाबेट्स रखे हुए हैं और इसमें है गाइस रेड स्टोन, ठीक है। आप सिंगल हो, आप मैरिड हो, आप अनमैरिड हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप किसी के साथ रिश्ते में रहे हो या फिर अभी भी उनसे रिश्ता बनाना चाहते हो या रिश्ते के लिए इंतज़ार कर रहे हो, ऑफर्स के लिए इंतज़ार कर रहे हो, तो ये रीडिंग आप सभी के लिए है guys. Male female gender wise कुछ भी मैटर नहीं करता है, समझ गए। बस आपका प्यार स्ट्रांग होना चाहिए गाइस, समझ गए ना। तो चलिए आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है, ए से लेकर एम तक, एन से लेकर जेड तक, white and red stone. So let's start your reading and देते हैं आपको आपके पर्सन आपको क्या संदेश देना चाहते हैं इस रीडिंग के जरिए, ठीक है गाइस। तो ये है हमारा pile number one and this is white stone. सबसे पहले एनर्जी ऑरेकल कार्ड से एनर्जीज चेक इन कर लेते हैं गाइस, आपके पर्सन के एनर्जीज क्या है, वो आपको क्या बताना चाहते हैं कि मैं अभी इस कंडीशन में हूँ, इस स्थिति में हूँ, या फिर यू नो रिलेशनशिप को लेकर कुछ निकल कर आए या आप दोनों को लेकर कुछ निकल कर आए। देखते हैं उनकी एनर्जीज अभी कैसी है। अगर कुछ ब्लॉकेजेस है तो क्या वो ब्लॉकेजेस खुलेंगे।
Angel of love, oh my god, number 49 यहाँ पर निकल कर आया है। नंबर 4 और 9 भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है, नंबर 13 भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। एंजल ऑफ लव, प्यार का जो है एंजल, आप लोगों की जो रिलेशनशिप है वो गॉड गिफ्टेड रिलेशनशिप है, पाइल नंबर 1, जिसमें जो है एंजल्स भी सपोर्ट कर रही है और ये इंसान जो है वो आपको जो है एंजल की तरह देखते हैं। प्यार मतलब इनको ना किसी से अगर प्यार मिला है तो वो सिर्फ आपसे मिला है। आपको इस कदर इस इंसान की नज़रों में आप एक एंजल की तरह हो जिन्होंने इन्हें प्यार किया है, ठीक है, जिन्होंने इनको रिस्पेक्ट दिया है, जिन्होंने इनकी लाइफ को प्यार से भरा है। तो आपको एक एंजल ऑफ लव की तरह आपके पर्सन देख रहे हैं। That you know your love is simply awesome. आपका प्यार किसी के मुकाबले नहीं है, आपका प्यार सबसे अलग है, है ना। तो इस तरीके से जो है आपके पर्सन आपके बारे में ही यहाँ पर मैसेज दे रहे हैं। एंजल ऑफ लव इन्होंने आपको कहा है गाइस। तो चलिए एक और निकालते हैं, क्लैरिफाई करते हैं, देखते हैं कुछ और निकल कर आता है। Beautiful energy, door to personal healing and happiness. वाह, ये मैं जो बात आपसे कह रही थी कुछ देर पहले कि ब्लॉकेजेस क्या है, है ना। तो ब्लॉकेजेस को लेकर एक यहाँ पर नंबर 34 निकल कर आया है। तो नंबर 4 आज स्पेसिफिक हो सकता है, यहाँ से भी हमें नंबर 4 नजर आ रहा है। नंबर 3 भी इम्पॉर्टेंट यहाँ पर नजर आता है और नंबर 7 भी इम्पॉर्टेंट नजर आता है। Door to personal healing and happiness, ये कार्ड बता रहा है कि अब वो दरवाजे जो है, बंद दरवाजे खुल रहे हैं आपके और आपके पर्सन के बीच में जो ब्लॉकेजेस है, दीवारें हैं, एटीट्यूड हो सकता है, ईगो हो सकता है, पर्सनल फैमिली इश्यूज हो सकता है, कैरियर को लेकर कुछ इश्यूज हो सकता है, जिसके वजह से खुशियाँ आप दोनों को मिल नहीं पा रही, जिसके वजह से जो है आप दोनों एक दूसरे से अलग हो गए हो, यू नो, दूस-, एक दूसरे से बिछड़ कर आप लोग सैड हो, है ना, अनहैप्पी हो, खुश नहीं हो पा रहे हो। तो अब वो दरवाज़ा खुल रहा है जहाँ पर आप दोनों ही हील होने वाले हो, यानी कि आप दोनों को सुकून मिल रहा है। हीलिंग का मतलब क्या होता है कि जब हमें उस दर्द से आज़ादी मिलती है जिस दर्द को हम लंबे समय से जो है फेस कर रहे हैं, लंबे समय से जूझ रहे हैं उस दर्द से, है ना, हील नहीं हो पा रहे हो, तो अब वो, अब वो रास्ता खुल रहा है, अब वो सफ़र स्टार्ट हो रहा है जहाँ पर आप दोनों की हीलिंग भी होने वाली है और आप दोनों की ज़िंदगी में खुशियाँ भी आने वाली है, यानी कि वो पोर्टल ओपन हो रहा है। That blockage is going to finish very soon. ये दरवाज़ा जो बंद पड़ा हुआ था, खुशियों का दरवाज़ा, हैप्पी, हैप्पीनेस का दरवाज़ा, हीलिंग का दरवाज़ा, वो जो है अब खुल रहा है। Pile number 1, number 34 यहाँ पर निकल कर आया है। और मैं बता दूं एक एनर्जी जो है आपको लेकर निकल कर आई है कि आपके पर्सन जो है आपको एंजल ऑफ लव मानते हैं, यानी कि आपसे ज़्यादा प्यार इस इंसान को कहीं और दिखाई नहीं देता, यानी कि आप ही इनका पहला प्यार हो, जिन, जिनसे जो है इनको प्यार मिला है you know प्यार का मतलब आपसे इनको मिला है। और दूसरी जो एनर्जी निकल कर आई है वो दोनों ही आप दोनों के लिए निकल कर आई है, you know सिर्फ आपके लिए नहीं है, आप दोनों ही हील हो रहे हो और आप दोनों का ही जो है ज़िंदगी में अब हैप्पीनेस आ रही है बहुत जल्दी, पाइल नंबर वन, ठीक है। तो ये दो मैंने मैसेजेस निकाले हैं एनर्जी ऑरेकल कार्ड से। चलिए अब टैरट से देखते हैं कि आपके पर्सन आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। रीडिंग को देखिए लास्ट तक, और मैं मैसेजेस भी निकालूंगी इनकी तरफ से, क्योंकि मैसेज वाली जो रीडिंग होती है वो मैसेजेस के बिना अधूरी होती है गाइस, है ना। देखते हैं इन दो कार्ड्स से, हमारे ये टैरट से निकले हुए कार्ड्स की एनर्जी कितनी मैच होती है, ठीक है। देखते हैं ये इंसान जो यहाँ पर बता रहा है कि आपसे बहुत प्यार करते हैं, प्यार का मतलब इनको सिर्फ आपसे पता है, आपको ही प्यार समझते हैं, तो क्या ये बात यहाँ पर निकल कर आती है? और हीलिंग वा, वाला और हैप्पीनेस वाली जो एनर्जी है क्या वो टैरट से निकल कर आती है? हम क्लैरिफाई करेंगे गाइस, ठीक है। चलिए गाइस, कर ली है शफलिंग, निकालते हैं पहला card, high priestess. Oh my god, पहली ही एनर्जी तो इसी वजह से जो है हीलिंग, यहाँ पर जो हीलिंग वाला वर्ड आया है ना वो दिखता है गाइस कि कितना ज़्यादा मैनिपुलेशन हुआ है रिलेशनशिप में, बहुत ज़्यादा जो है आउटर सोर्स का इन्फ्लुएंस है, बाहरी लोगों का जो है दखल अंदाजी। हमेशा जब भी हाई प्रिस्टेस की एनर्जी आए तो आप समझ लो कि क्या या तो बाहर के लोगों ने कुछ झूठ बोले हैं, आप दोनों के बीच में गलतफहमियां पैदा करवाई, या आप दोनों के बीच में झगड़े पैदा करवाए, या फिर you know black magic, तंत्र मंत्र जैसी चीज़ें इस्तेमाल करके आप दोनों को अलग करवाया, या फिर आपके पर्सन के का खुद का ही जो है कर्मा कुछ ऐसा था कि उन्होंने आपसे झूठ बोले हैं, बातें छुपाई है, कुछ चीज़ें जो है बहुत लंबे वक्त के बाद आपके सामने आई है, है ना। तो ये बहुत नेगेटिव कार्ड होता है जिसके वजह से बहुत दर्द मिला है, ठीक है। आपके पर्सन की तरफ से मुझे लगता है कि आपको बहुत दर्द मिला है, पर यहाँ पर आज जो आ चुका है कि door to personal healing and happiness, यानी कि इन बुरी शक्तियों का ख़त्म होने का वक्त आ गया है। ये, ये जो अच्छी एनर्जीज आप दोनों की तरफ आ रही है ना, वो इन बुरे लोगों को या इस बुरे सिचुएशन को आप दोनों से अलग करवा रही है, ठीक है। आप बहुत जल्दी आप दोनों के चेहरे पर मुस-, मुस्कुराहट मैं देख पा रही हूँ। Pile number one, beautiful energy. Seven of pentacles आया है, क्या संदेश देना चाहते हैं आपके पर्सन आपको? स्टार, वाओ, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। मेजर अरकाना से दो बड़े कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं।
Five of swords, two of pentacles और बॉटम ऑफ द डेक में नाइन ऑफ, देखिए फेलर की ही एनर्जी जो है निकल कर आई है, नाइन ऑफ वैंड्स की। चलिए इस डेक से भी देखते हैं। ये आपकी जो पर्सन है ना गाइज, ये बिल्कुल भी मुझे नहीं लगता कि इन्होंने जो भी आपके साथ किया है या इनसे करवाया गया है, है ना, बाय हुक और क्रुक, यू नो, मतलब ज़बरदस्ती इनसे अगर कुछ चीज़ें करवाई भी गई है तो आज की सिचुएशन में मुझे नहीं लगता कि ये इंसान हैप्पी है, खुश है आपके बिना, ठीक है। क्योंकि इनकी एनर्जीज में देखिए बहुत ज़्यादा ऐसे कार्ड्स आए हैं, फाइव ऑफ सोर्ड्स आया है, टू ऑफ पेंटिकल्स आया है, जो बता रहा है कि कॉन्फ्लिक्ट्स है, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, है ना, मनमुटाव है, गलतफहमियाँ हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है ये इंसान। पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ, सोशल लाइफ जो है बिल्कुल भी अच्छी नहीं चल रही है और मैनिफेस्टेशन का, विश मांगने का कार्ड यहाँ पर आया है। ये सारे एनर्जीज यही दिखा रहे हैं कि they are not happy without their angel of love. आपके बिना ये इंसान बिल्कुल भी खुश नहीं है, पाइल नंबर वन, ठीक है। चलिए और, और कार्ड्स निकालते हैं, उसके बाद डिटेल्स में आपको बताएंगे। Ace of Wands, wow, door to personal healing and happiness. तो जो दरवाज़ा खुल रहा था, इस दरवाजे के खुलते साथ ही देखिए न्यू बिगनिंग यहाँ पर नजर आई है, वो भी दो दो जो है एस के कार्ड्स, नंबर वन, wow. Two of wands यहाँ भी है, टू ऑफ पेंटिकल्स इधर से भी निकल कर आया है। हर्मिट, क्या बात है गाइस। मेजर अरकाना से तीन कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं। फिर से नाइन ऑफ वैंड्स की एनर्जी और बॉटम में जो है टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी निकल कर आई है गाइस, ठीक है। ये है इनकी बॉटम वाली एनर्जी टेन ऑफ वैंड्स, यहाँ पर नाइन ऑफ वैंड्स। तो नाइन ऑफ वैंड्स दो बार निकल कर आया है इस रीडिंग में। तो चलिए फटाफट से आपको साइन और एलिमेंट की तरफ लेकर चलते हैं। तो आज रीडिंग में एक्वेरियस, पाइसेस और वर्गो की एनर्जी जबरदस्त निकल कर आई है। तीन बड़े कार्ड्स मेजर अरकाना से है। इसके अलावा अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। फायर साइन है लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। आज वाटर साइन नदारत है यहाँ से, तो साइन और एलिमेंट पर फिक्स नहीं रहते हैं। हम रीडिंग की तरफ बढ़ते हैं, देख लेना जो सिचुएशन निकल कर आई है वो आपसे मिलती है या नहीं, ठीक है। उनका मिलना ज़रूरी होता है। तो मेरा साइन नहीं आया ऐसा सोचकर घबराने की ज़रूरत नहीं है गाइस, ठीक है। कभी कभी वाइस वर्सा रीडिंग निकल कर आती है। तो चलिए बताते हैं कि ये इंसान आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। ये इंसान जैसा कि यहाँ पर आया है door to personal healing and happiness, ये बता रहा है कि ना ही आप खुश हो ना ही आपके पोर्शन खुश है, है ना। आप दोनों की ही, दोनों की ही जज्बात में, फीलिंग्स में, क्योंकि ये म्यूचुअल एनर्जी निकल कर आई है, है ना, आपकी भी और इनकी भी, तो ये बताने के लिए काफ़ी है कि आप दोनों ही एक दूसरे के बिना बिल्कुल भी खुश नहीं हो। आप दोनों के ही दिल में बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ज़्यादा तकलीफ है और आप दोनों ही जो है खुश होना चाहते हो, एक दूसरे के साथ आना चाहते हो और आप दोनों की खुशियाँ आप दोनों में ही है। आपकी खुशी आपके पोर्शन में बसती है और आपके पोर्शन की खुशियाँ आप में बसती है। इसी वजह से आप दोनों यहाँ पर जो है अलग-अलग हो, इसी वजह से एक दूसरे के बिना खुश नहीं हो पा रहे हो, ठीक है। तो वो जो दर्द है, वो तकलीफ है, ऊपर वाले को वो नजर आ रहा है और इसी वजह से शायद अब वो डिवाइन टाइमिंग आ रहा है, अब वो समय आ रहा है कि आप दोनों ही एक दूसरे के हो जाओगे, आप दोनों ही जो है एक दूसरे को हील करोगे, क्योंकि आप दोनों ही एक दूसरे को हील करने के लिए बने हो। समझ रहे हो गाइज? यानी कि खुशियाँ किसी और में नहीं है। आप भी चाहे ढूंढ लो कहीं और जाकर खुश होने की कोशिश कर लो, टाइम पास करने की कोशिश कर लो, आपके पर्सन कोशिश कर ले, पर आप दोनों खुश नहीं हो पा रहे हो। You know, बस टाइम पास जैसी चीजें हो रही है, टाइम बिताने वाली जैसी चीजें हो रही है, पर खुशियाँ बिल्कुल भी नदारत है और आप दोनों ही जो है हीलिंग के प्रोसेस में हो। दर्द से छुटकारा आपको नहीं मिल रहा, पर बहुत जल्दी वो समय आने वाला है। अभी आपके पर्सन की एनर्जीज में मैं देखूं तो इनको बहुत बुरी तरीके से एक झटका सा लगा है गाइस, ठीक है, एक झटका लगा हुआ है और इस इंसान को पता चल गया है कि जो भी यहाँ पर हाई प्रिस्टेस की एनर्जी हुई है, यानी कि पास्ट में जो भी चीजें, ये बहुत गंदगी वाला कार्ड होता है गाइस, ठीक है, मेरी नज़रों में। दूसरे टैरोट रीडर्स इसे कैसे बयां करते हैं मैं नहीं जानती, पर ये इसे स्पिरिचुअल कार्ड मैं बिल्कुल भी नहीं कहती। हाँ, स्पिरिचुअल इस ढंग से होता है कि गलत नीयत, गलत गलत विचार, गलत धारणाएं, है ना, लोगों का बुरा सोचना, लोगों के बारे में बुरा करना, है ना, लोगों को हमेशा जो है श्राप देना, लोगों के लिए, लोगों को गिराने के लिए तंत्र मंत्र जैसी विद्याओं का इस्तेमाल करना, इसे हम किसी भी मायने से स्पिरिचुअल नहीं कह सकते। ये बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड कार्ड होता है, ठीक है। तो ये एनर्जी जो निकल कर आई है, ये दिखाने के लिए काफ़ी है, बताने के लिए काफ़ी है कि आपके साथ रिलेशनशिप में ये घटनाएं हुई है, यानी कि मैनिपुलेट आपको बहुत ज़्यादा किया है, आपके साथ बटरिंग की गई है, आपको मीठा मीठा बोलकर आपके पीठ पीछे बहुत सारी ऐसी चीज़ें की गई है जिसकी भनक आपको नहीं लगी, आपसे बहुत सारी चीज़ें रिश्ते को छुपाया गया है, आप दोनों के रिलेशनशिप को छुपाया गया है। हो सकता है कि आपके पर्सन किसी और रिलेशनशिप में थे, उसको छुपाया गया है, अफेयर्स को छुपाया गया है, फैमिली के कुछ बातों को छुपाया गया है, है ना। तो छुपाना और मैनिपुलेट करना, ऐसी एनर्जीज होती है ये, ठीक है। तो ये एनर्जी जो आपके पर्सन ने आपके साथ किया है, भले ही ये किसी और ने करवाया हो, चाहे आपके पर्सन ने आपके साथ ऐसा ऐसे झूठ बोले हैं, बड़े-बड़े झूठ बोले हैं, झूठे-झूठे दावे किए हैं और आपको हमेशा कंट्रोल किया है, तो ये जो हरकतें हुई है गाइज, इसका जो परिणाम है वो मुझे आज आपके पर्सन के एनर्जीज में नजर आता है कि that they are not at all happy, ठीक है। वो बिल्कुल भी अपने ही किए गए इन गलतियों के वजह से ये इंसान जो है अपनी लाइफ में खुश नहीं हो पा रहा, हील नहीं हो पा रहा है। देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स आया है। ये सारी बातें जो मैं बता रही हूँ ये आपके पर्सन की तरफ से मैसेज है आपके लिए, ठीक है। तो ये फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है जो बता रही है कि जब कोई इंसान किसी दूसरे अच्छे इंसान के, के साथ बुरा कर देता है तो उनको भी ज़िंदगी में कभी खुशियाँ नहीं मिलती है। फाइव ऑफ सोर्ड्स कुछ ऐसा ही एनर्जी दिखा रहा है आपकी पर्सन की ज़िंदगी में, यानी कि they are not satisfied, they have lots of competition, बहुत ज़्यादा जद्दोजहद वाली जो है सिचुएशन है, बहुत ज़्यादा जो है मेहनत कर रहे हैं पर शिकस्त का सामना कर रहे हैं, हा, हा, हारे जा रहे हैं, हराया जा, जा रहा है आपके पर्सन को, आपके पर्सन के खिलाफ लोग खड़े हुए हैं। हो सकता है कि परिवार इनके खिलाफ है या फिर दोस्त इनके खिलाफ है या फिर जिनको इन्होंने सबसे ज़्यादा चाहा है, है ना, आपके अलावा जिनको सबसे ज़्यादा अहमियत दी है, आज वही लोग इनको नहीं समझ पा रहे हैं, इनके साथ जो है एक दुश्मन जैसा बिहेव कर रहे हैं। तो कहीं पर भी जो है ये इंसान कोशिश करने के बावजूद भी जीत नहीं पा रहा, जिसके वजह से इस इंसान में एक फ्रस्ट्रेशन मुझे नज़र आता है, गुस्सा मुझे नज़र आता है, है ना। और इस गुस्से की वजह से गाइज ये इंसान कहीं ना कहीं अपनी गलतियों को सोच रहा है, अपनी गलतियों को समझ रहा है कि मैंने जो किया था उसी का जो है खामियाजा मुझे मिल रहा है, उसी का परिणाम मुझे मिल रहा है, उसी का फल मुझे मिल रहा है, इसी वजह से मैं सक्सेसफुल कहीं पर भी नहीं हो पा रही या फिर नहीं हो पा रहा। यानी कि दे आर, आपकी एनर्जी हालाँकि यहाँ पर निकल कर नहीं आई है, पर सारी एनर्जीज जो निकल कर आई है वो सुधरने को दिखा रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन को दिखा रहा है कि ये इंसान जो है बदलना चाहते हैं। इस हाई प्रीस्टेस की एनर्जी को देख लो और आप हर्मिट को देख लो, ये दोनों ही बिल्कुल ना अलग अलग एनर्जी है गाइज। ये गलत एनर्जी है, ये, ये गलत लोगों की एनर्जी होती है, गलत लोगों का, का साथ जो है संगत, गलत संगति का असर होता है। और हर्मिट जो है बिल्कुल ईश्वर का कार्ड होता है, अल-, अल्लाह का कार्ड होता है, ऊपर वाले का कार्ड होता है, एनर्जीज होती है। यानी कि एक बुरा इंसान जो है उसमें अभी जो है ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। ये इंसान जो है इस गंदी नीयत से, इस गंदगी से निकल कर जो है अपने आप को साफ करने की कोशिश कर रहे हैं, प्यूरिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, बदलने की कोशिश कर रहे हैं। इनकी, इनकी जो है इन्होंने तौबा कर लिया है, ठीक है। देखिए इन्होंने तौबा कर लिया है कि अब ऐसी चीज़ें अब भविष्य में वो कभी भी नहीं दोहराएंगे, ऐसे लोगों के साथ वो अब कभी भी नहीं रहेंगे, क्योंकि ऐसे ही लोग हैं जिन्होंने आप दोनों को अलग करवाया है और आज वही लोग इनका साथ नहीं दे रहे हैं और इन्होंने जो है ऐसे लोगों पर भरोसा करके बहुत बड़ी गलती कर दी है। तो अपनी गलतियों को सुधारते हुए हर्मिट की एनर्जी से नजर आए हैं, ठीक है। ये इंसान बिल्कुल गाइस सुधरना चाहता है। पाइल नंबर वन, इन्होंने अगर आपको बहुत दर्द दिया है ना तो आपको समझना है कि ये अब इन गलतियों को नहीं दोहराएंगे। ये इंसान जो है खुद में बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आ रहे हैं, चेंजेस लेकर आ रहे हैं, स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी इनकी हुई है। आइसोलेशन वाली एनर्जी होती है गाइस, ये आइसोलेशन को दिखाता है, यानी कि अकेलापन।
एक ऐसा अकेलापन जहाँ पर इनको लग रहा है ना कि धीरे धीरे ही सही, आहिस्ता आहिस्ता ही सही, हम दोनों के रिलेशनशिप में सब कुछ ठीक हो जाएगा। यानी कि ये एक उम्मीद का कार्ड होता है, पर यहाँ पर क्या होता है, ढिलाई होती है, लेट होता है, टाइम लगता है, वक्त लगता है, क्योंकि यहाँ पर अंदर ही अंदर बहुत सारी चीज़ें प्रोसेस हो रही होती है। इंसान में, इंसान को बदलना ऐसे चुटकी भर का काम नहीं होता है गाइस, है समझते हो ना आप। कोई भी आपको अगर मैं एग्जांपल दे दूँ ना गाइस, तो एक चोर है जिसे चोरी करने की हैबिट है, यू नो उसके पास पैसे रुपए कम बहुत ज़्यादा क्यों ना हो, फिर भी उसकी वो एक आदत होती है और उस आदत को बदलना या छोड़ना वो क-, जल्दी से कर नहीं पाता। किसी एक ड्रग एडिक्ट को ले लो आप, उसे ड्रग्स लेने की आदत होती है। आप एक स्मोकर को ले लो, वो उसे स्मोक करने की आदत हो-, होती है, जिससे निकल पाना इतना आसान नहीं होता है। तो वही चीज़, मतलब धीरे धीरे वक्त के साथ वो इंसान जो है बदलता है, ट्रांसफॉर्म होता है, है ना, रिहाब में जाता है। तो आपके पोर्शन का यहाँ पर जो एनर्जी है, जो हाई प्रीस्टेस से निकलकर हर्मिट की एनर-, एनर्जी में जाने का प्रोसेस है, इसी वजह से जो है आप लोगों को समय लगता है, एक होने में टाइम लगता है, है ना, इनके वापस आने में आपको टाइम लगता है, इनके कॉल्स आने में आपको टाइम लगता है, क्योंकि ऊपर वाला, क्योंकि यहाँ पर आपके पोर्शन का रिहाब सेंटर जो है ना, सुधार केंद्र, वो सुधार केंद्र जो है ऊपर वाला कर रहा है, इसी वजह से वक्त लग रहा है, डिलेज हो रही है आप दोनों के रिकनेक्ट होने में, समझ रहे हो। तो बहुत बड़ा चेंज मुझे यहाँ पर नजर आया है, पर आपके पोर्शन को उम्मीद है, ये आपसे बस यही कहना चाहते हैं कि कुछ उलझने हैं जिंदगी में। देखिए टू ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया है, टू ऑफ वैंड्स भी यहाँ पर आया है, ये साफ-साफ आपको इंडिकेट कर रहे हैं कि सेवन ऑफ पेंटिकल्स यानी कि रिलेशनशिप में रुक, रुकना है ना, रिलेशनशिप पॉज में है, रिलेशनशिप अभी स्टॉप हुआ है, रिलेशनशिप आगे कहीं बढ़ नहीं पा रहा, क्योंकि ये इंसान अभी भी कुछ चीज़ों को, कुछ मसलों में फंसा हुआ है, कुछ, कुछ चीज़ें हैं जिसे इस इंसान को निपटाना है, कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे हैं इनकी ज़िंदगी में जिससे इनको, इनको जो है निकलना है, सॉल्व करना है, सॉल्यूशन जो है ये इंसान ढूंढ रहे हैं। इन्होंने, इन्होंने सोच रखा है। देखिए टू की दो एनर्जी बिल्कुल अलग एनर्जी निकल कर आई है, है ना। ये टू ऑफ पेंटिकल्स इनके, इनके, इनके जगलिंग को दिखा रहा है कि दो चीज़ों में ये इंसान बटा हुआ है या दो चीज़ों में ये इंसान फंसा हुआ है, पर वहीं पर टू ऑफ वैंड्स बताता है कि जगलिंग होने के बावजूद भी ये इंसान जानता है कि इन्हें जो है आपकी तरफ आना है, इन्हें आपको पाना है, इन्होंने आपको खो दिया है, इन्हें इस दूरी को मिटाना है। जहाँ पर आप हो उसी डायरेक्शन पर जो है आपके पर्सन की निगाहें हैं, भले ही इनके हाथ में दो दो वैंड क्यों ना हो, है ना। तो इन्होंने फैसला यहाँ पर ले लिया है दैट जल्द से जल्द इन मजबूरियों से निकलकर, इन समस्याओं को निपटा कर जो है ये इंसान आपकी तरफ न्यू बिगनिंग करेंगे। देखिए यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स आया है, यहाँ पर एस ऑफ वैंड्स आया है। बहुत ज़्यादा यू नो उम्मीद, एक उम्मीद से भरा हुआ इंसान मुझे नजर आ रहा है जो आपसे जो है रिलेशनशिप वापस पाने की ख्वाहिश रख रहे हैं, जो एक न्यू बिगनिंग की आशा आपसे रख रहे हैं, जो सेकंड चांस आपके साथ चाहते हैं, क्योंकि शायद इन्होंने पहला चांस गुमा दिया है। आपने कई बार इनकी जो है नाजायज़ और गलत हरकतों को जो है आपने बर्दाश्त करके प्यार के खातिर, है ना, आपने अपने लिए भी आपने जो है इस इंसान को मौके दिए हैं, मौके पर मौके आपने दिए हैं, पर हो सकता है कि इस इंसान का झूठ कभी ख़त्म नहीं हुआ, इस इंसान का मैनिपुलेशन कभी ख़त्म नहीं हुआ, इस इंसान की दगाबाजी कभी ख़त्म नहीं हुई, और आप, आपने जो इनको मौका दिया वो सब जो है बेकार चला गया। पर अभी भी देखिए आपके पर्सन वही पैशन फील करते हैं, है ना, ये इंसान जो है जल्द से जल्द निकल कर आना चाहते हैं, पर कुछ चीज़ों की वजह से, एक तो हर्मिट की वजह से, सेल्फ ग्रोथ की वजह से, है ना, इनका स्पिरिचुअल अवेकनिंग की वजह से कुछ चेंजेस हो रहे हैं उसकी वजह से, और कुछ चीज़ों के को लेकर जो ये इंसान कॉन्फ्लिक्ट में है अभी अपनी पर्सनल ज़िंदगी में, फैमिली इश्यूज़ में या कुछ भी इश्यूज़ में, ये इंसान जो अभी जगल कर रहा है उन सारी चीज़ों से निकलना चाहता है। ये थक गया है, आपका ये पर्सन बिल्कुल थक गया है और अब इनको सुकून चाहिए। देखिए door to personal healing, healing का मतलब ही क्या है कि सुकून नहीं है इनको, है ना, इनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है। ये जानते हैं कि इनको सुकून आपसे मिलना है, जब तक ये वापस आपके पास नहीं आएंगे इनको सुकून नहीं मिलना है। पर कहीं ना कहीं डर तो है गाइस, क्योंकि गलतियां हुई है, डर तो इनके मन में है, है ना, कि इतनी सारी गलतियां करने के बाद क्या ये रिश्ता आगे बढ़ पाएगा, क्या इनको मौका मिल पाएगा, क्या मेरी गलतियों को मैं सुधार सकता हूँ, क्या मैं अपनी प्रॉब्लम से निकल सकता हूँ। तो इन सारी चीज़ों को लेकर जो है कन्फ्यूजन यहाँ पर होने की वजह से भी, है ना, ये रिलेशनशिप ग्रोथ नहीं हो रही। पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स एक ऐसी एनर्जी है जो, जो इच्छाओं को दिखाता है, उम्मीद को दिखाता है ना कि आज नहीं तो कल मुझे आगे बढ़ना है, आज नहीं तो कल मुझे इस प्यार को आगे लेकर जाना है, एक कदम आगे बढ़ाना है, कुछ करना है इस रिश्ते के लिए, इस, इस पौधे को मुरझाने में नहीं दे सकता। यानी कि ये पौधा क्या है, आप दोनों का रिलेशनशिप है, है ना, जो अभी मुरझाए हुए कंडीशन पर है, जो अभी आगे नहीं बढ़ पा रहा, पर आपके पर्सन को पूरा का पूरा भरोसा है कि ये पौधा मर नहीं सकता, ये रिश्ता ख़त्म नहीं हो सकता, इसे हम आगे लेकर जाएंगे। तो इसी उम्मीद में जो है आपके पर्सन यहाँ पर नजर आ रहे हैं। अब देखिए नाइन ऑफ वैंड्स की डबल एनर्जी निकल कर आई है गाइस। देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स है, कुछ ऑप्शंस का भी मसला हो सकता है। तो ये एनर्जी सबसे हैवी मुझे नजर आ रही है आज, क्योंकि ये दो निकल कर आई है। ये देखिए आपके पर्सन के आ, एक ऐसे मन की एक घुटन है, इसे मैं घुटन ही कहूँगी ना, एक ऐसा घुटा हुआ इंसान जो, जो अपने दिल, दिल के दर्द को ना बता नहीं पा रहा, जो बताना नहीं चाहता। अगर मैं साफ-साफ कहूँ तो ये बताना नहीं चाहता, ये आपको कुछ दिखाना नहीं चाहता कि आपको गुमाकर, आपको खोकर, आपको धोखा देकर, आपसे झूठ बोलकर, है ना, इस इंसान ने तो खुद को ही खो दिया है, खुद के वजूद को खो दिया है। मैं ये नाइन ऑफ वैंड्स हमेशा हार, हार की एनर्जी होती है, डिफीटेड एनर्जी होती है कि मैंने रिश्ता खो दिया, मैं मुझसे रिश्ता संभाला नहीं गया, मैं एक बहुत बड़ा लूज़र हूँ, मैं एक बहुत बड़ा फेलियर हूँ जिससे एक रिश्ता भी नहीं संभला गया। और ये सारी जो बातें हैं ना, इनको कचोटती है, इनके मन में धक्का लगता है इस फेलियर, जब ये अपने आप को हारा हुआ महसूस करते हैं। और इनको ये भी पता है कि इस, इस हार के पीछे जिम्मेवार भी ये खुद है, है ना, इनकी ही वजह से जो है आज आप दोनों का एक प्यारा सा खूबसूरत सा रिश्ता जो एंजल ऑफ लव यहाँ पर आया है, यानी कि आपने इनसे कितना प्यार किया है देख लो। ये समझते हैं आज की डेट में, ये समझते हैं कि आपसे ज़्यादा प्यार इनको किसी ने नहीं किया, बाकी लोगों ने तो सिर्फ इनसे दुश्मनी निभाई है, बाकी लोग तो इनसे नफरत करते हैं। कैसे कैसे लोग हैं आपके पर्सन के ज़िंदगी में, आप खुद देख लो, हाई प्रिस्टेस जैसे लोग हैं यहाँ पर देख लो, कोई ऐसा नहीं है शख्स जो इनका अच्छा चाहता है, जो इनका भला चाहता है, जो इनको ग्रो करते हुए देखना चाहता है, जो इनको सक्सेसफुल होते हुए देखना चाहता है। तो ऐसे बुरे लोगों के बीच में घिरा हुआ है ये इंसान। और बदकिस्मती की बात यह है कि इन्होंने ऐसे ही लोगों पर भरोसा कर लिया और अपने एंजल ऑफ लव को अपनी ज़िंदगी से ठुकरा दिया, है ना। तो ये सारी चीज़ें तो देखिए आज यहाँ पर एहसास बनकर निकल कर आई है कि that they are facing such situation. इनको पता है, है ना, कि आज मेरे साथ कोई नहीं है, कहने को बहुत है, बहुत सारे लोग हैं, पर मेरी भावनाओं को समझने वाला, मुझे जिताने वाला कोई नहीं है, सब मेरे खिलाफ है, सब मुझे गिरता हुआ देखना चाहते हैं। इसी वजह से भी ये इंसान ना अब अपनी चीज़ों को किसी के साथ शेयर नहीं कर रहा, किसी को बता नहीं पा रहा। तो अंदर ही अंदर आइसोलेशन है, अकेलापन है, दर्द है, मायूसी है, पर you know कुछ अच्छा चीज अच्छा होगा, इंतज़ार ही इंसान कर रहे हैं कि आने वाले वक्त में कुछ अच्छा होगा मेरी ज़िंदगी में। मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, स्टार का कार्ड आया है जो बता रहा है कि इनकी चाहत ही यही है, इनकी चाहत जो है आज जो मेन मैसेज में निकल कर आया है वो है आपके साथ न्यू बिगनिंग, आपके साथ एक नया, एक नई ज़िंदगी का सफ़र ही स्टार्ट करना चाहते हैं, ठीक है। पर रुकावटें भी है गाइस, रुका जब भी स्टार का कार्ड आए रीडिंग में आप समझ लो कि ये इंसान कहीं ना कहीं तो मजबूर है, जिसके वजह से ये इंसान ऊपर वाले से उम्मीद लगाए बैठा है, जिसके वजह से ये ऊपर वाले से ही मांग रहा है कि कुछ तो अच्छा हो जाए, मेरी बिगनिंग हो जाए, मेरी ज़िंदगी सुधर जाए, मेरे, मुझे सक्सेस मिल जाए, है ना। जो चीज़ें मैंने लाइफ से खो दी है, जिस चीज़ों को मैं घुमा कर बैठा हूँ या बैठी हूँ, वो चीज़ें मुझे हासिल करनी है। तो मैनिफेस्ट कर रहे हैं और इस इंसान की स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो रही है धीरे धीरे ही सही, आहिस्ता आहिस्ता ही सही गाइस, इस इंसान को इन बुरे लोगों की असली असलियत या असली चेहरा जो है नज़र आ चुका है। एंड दे ये आपके जो पर्सन है ये इनके साथ अब नहीं रहना चाहते, you know ये अपने आप को सुधारना चाहते हैं, इन लोगों के बीच से अपने आप को हटाना चाहते हैं। तो बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी, साथ में टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी भी निकल कर आई है और यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स भी नजर आया है। तो ये बताता है बोझ है ज़िंदगी, इतना इतना थका हुआ इनको महसूस होता है, है ना। एक तो आपके साथ धोखेबाजी का बोझ है, दूसरा आपको खो देने का बोझ है, तीसरा जो लाइफ में अभी you know अभी जो एक उतार चढ़ाव आ, आ रखा है इनकी ज़िंदगी में, सारे लोग इनके खिलाफ है, कुछ भी चीज़ इनके फेवर में नहीं हो रही है ना, तो उन सारी चीज़ों का बोझ यहाँ पर, फैमिली का भी बोझ यहाँ पर हो सकता है। फैमिली की वजह से आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आया है, क्योंकि टेन ऑफ वैंड्स ज़्यादातर परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को भी दिखाता है। तो कुछ ना कुछ दायित्व है जिस दायित्व का बोझ लेकर ढोकर जो है इंसान जी रहा है और ये बिल्कुल भी खुश नहीं है। पर एंजल ने हमें बताया है, यूनिवर्स ने हमें गाइड किया है कि अब जो है इस बोझ से मुक्ति मिलेगी, है ना, ये इस थकान से मुक्ति मिलेगी आपके पर्सन को। ये इंसान जो है बिल्कुल खुले दिमाग के साथ you know ये इंसान जो है आपके साथ नई बिगनिंग करेंगे। अब यहाँ पर मैं कोई भी फेक प्रॉमिस आपको नहीं करूँगी, आपसे मैं ये नहीं कहूँगी कि ये इंसान जो है आगे फ्यूचर प्लान्स क्या लेकर आ रहा है, क्या मैरिज का कमिटमेंट लेकर आ रहा है, या फिर आपके साथ बहुत बड़े बड़े झूठे वादे करने के लिए आ रहा है, या आज ही आकर जो है आपके साथ मैरिज की बातें करेगा। ऐसी झूठे झूठी चीज़ें मैं नहीं बोलूँगी क्योंकि उसको लेकर कोई कार्ड्स यहाँ पर नहीं आए हैं। मुझे यहाँ पर सिर्फ ये नज़र आया है कि इस इंसान की चाहत है कि आप दोनों का रिश्ता एक कदम आगे बढ़े, एक नया जो है स्टार्टअप आप दोनों के बीच में हो, आप दोनों की ज़िंदगी में खुशियाँ वापस आए और ये खुशियाँ आप दोनों को एक दूसरे के साथ ही मिलनी है, ठीक है। तो ये खुश नहीं है, इस कार्ड को देख लो और आप समझ जाओगे कि ये इंसान आपके बिना बिल्कुल खुश नहीं है और आप भी जो है इनके बिना बिल्कुल खुश नहीं है। और वो खुशियों का दरवाज़ा अब जल्दी से जल्दी खुलने वाला है और आपके पर्सन आपको जो है एंजल ऑफ लव की तरह देख रहे हैं, यानी कि प्यार का जो मीनिंग होता है, प्यार का जो मतलब होता है वो इनको आपसे ही पता है। आज भी आप में इनको प्यार नज़र आता है, समझ गए, सुकून नज़र आता है। तो ये रही वो मैसेजेस जो इनके इनके इन कार्ड से निकल कर आए हैं। चलिए गाइस अब मैसेजेस भी देख लेते हैं कि मैसेज के ज़रिए इनको आपको क्या कहना है। डोर टू पर्सनल हीलिंग का जो कार्ड आया है, हर्मिट की एनर्जी बिल्कुल मैच होकर आई है, है ना। ये हील हो रहे हैं, ये इंसान वक्त ले रहे हैं, ये इंसान ठहरा हुआ है, ये इंसान, है ना, बहुत जल्द ये इंसान एक्शन लेंगे गाइस। पर हर्मिट आया है तो बिगिनिंग होगी, पर ज़रा वक्त लगेगा, ठीक है, वक्त लगेगा। रोना मत, तो ये आपसे आपको एक सलाह दे रहे हैं, सुझाव दे रहे हैं, सजेशंस दे रहे हैं कि प्लीज़ आप इनके लिए मत रोना, क्योंकि इनको पता है गाइज, इनको पता चल चुका है कि इन्होंने आपको बहुत रुलाया है, इनकी वजह से आप बहुत रोए हो, बहुत दर्द में आप रहे हो, इनको इस बात का एहसास है guys. So they are saying please don't cry, please मत रोना मेरे लिए, या फिर you know जो भी हुआ उन चीज़ों को सोच कर मत रोना। तुम्हें आज भी देखता हूँ, ये कह रहे कि ये आज भी आपको देखते हैं।
तुम्हारे पास आना चाहता हूँ। देखिए ये कह रहे हैं कि ये आपके पास आना चाहते हैं गाइज। दो दो जो एस की रीडिंग यहाँ पर निकल कर आई है, एस ऑफ वेंस और एस ऑफ सोर्ड्स, ये डेफिनेटली आपके पास कीप इन टच होना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। शायद इसी को ये मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। आई स्टिल लव यू। देखिए वाह, एंजल ऑफ लव के लिए ये मैसेज आया है कि मैं अभी भी तुमसे प्यार करता हूँ या फिर करती हूँ। ब्यूटीफुल एनर्जी। शायद ये होना ही था, आप दोनों के बीच में जो सेपरेशन हुआ शायद ये होना ही था। इस इंसान को एहसास हो चुका है कि इस रिश्ते का अंजाम, क्योंकि बुरा करोगे तो बुरा ही पाओगे, जो बोओगे वही काटोगे, है ना। तो ये इंसान बहुत मायूस है कि जो भी आप दोनों के बीच में हुआ शायद ये लिखा हुआ था, ये डेस्टिनी थी। तो कहीं ना कहीं, अ, डेस्टिनी पर भरोसा करते हुए, किस्मत पर भरोसा करते हुए आपके पर्सन नजर आए हैं गाइज। तुम हो तो सब है, तुम नहीं तो कुछ नहीं। ये कह रहे हैं कि आप है तो सब है, आप नहीं तो इनकी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है गाइज, ठीक है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल, अ, मैसेज इन्होंने भेजा है आपके लिए गाइज। आई होप आपको इनकी एनर्जी समझ में आई है। आई होप आप समझ गए हो कि ये इंसान अभी किस सिचुएशन में है। इस इंसान की सिचुएशन देखकर ऐसा लग रहा है कि ये इंसान यू नो, अ, अ, हर मतलब इनके शरीर के हर हिस्से से इनको ये आवाज़ आती है कि इनको आपका होना है, आपको इनका होना है, ये आपके पास आना चाहते हैं, ये न्यू बिगनिंग चाहते हैं। पर पास्ट में हुई जो घटनाएँ थी, पास्ट में हुई जो हाई प्रिस्टेस वाली एनर्जी थी, उसके वजह से ये इंसान शर्मिंदगी में है और अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहा है, चेंजेस लाने की कोशिश कर रहा है और उसके बाद जो है, अ, न्यू बिगनिंग आपके साथ कोशिश करना चाहता है गाइस, ठीक है। मौका मिले ना मिले, आप मौका दो ना दो, ये दूसरी बात है, पर इस इंसान की नीयत साफ हो चुकी है that they want to come back in your life. समझ रहे हो पाइल नंबर वन। तो गाइज ये थी आपके पर्सन की तरफ से रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइज तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye guys. Hey guys, pile number two, welcome back. तो जिन्होंने भी एन से लेकर जेड तक का ये पाइल सेलेक्ट किया है, चलिए देखते हैं गाइस आपके पर्सन आखिर आपको कौन सा मैसेज देना चाहते हैं इस रीडिंग के ज़रिए, कौन से संदेश हैं जो आप तक पहुंचाना चाहते हैं गाइस, ठीक है। सबसे पहले एनर्जी ऑरेकल कार्ड से दो एनर्जीज निकालेंगे, देखते हैं आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर या अभी आप दोनों की करंट सिचुएशन, आप दोनों की एनर्जीज कैसी है, आप दोनों का रिश्ता अभी किस मुकाम पर है, है ना, मंजिल मिल पाएगी या नहीं, या फिर दोनों, दोनों की ही अलग-अलग एनर्जीज निकल कर आ सकती है। देखते हैं गाइस, ठीक है। एनर्जीज किसी भी चीज़ को लेकर हो सकती है, रिलेशनशिप के एनर्जीज, आपके एनर्जीज या आपके पर्सन के एनर्जीज, है ना। लेट्स सी।
पेशेंस, वाह, नंबर 16 आया है, तो नंबर 1 और नंबर 6 और नंबर 7 भी इम्पोर्टेंट हो सकता है नंबर 16 के साथ, ठीक है। पेशेंस रखने के लिए कहा गया है यहाँ पर। One more, attachment, oh my god, number 5 निकल कर आया है। तो नंबर 6, नंबर 5, नंबर 1, नंबर 7 आज की रीडिंग में इम्पॉर्टेंट नज़र आ चुका है गाइस, ठीक है। तो पेशेंस, ओ पेशेंस और अटैचमेंट, वाह, जुड़ाव, बहुत ज़्यादा जुड़ाव है इस कनेक्शन में ना। ये रिश्ता, इस रिश्ते की जो बॉन्डिंग है, है ना, मजबूती जिसे हम कहते हैं ना, बहुत मजबूत रिश्ता है पाइल नंबर 2। आपका और इस इंसान का रिश्ता बहुत ही औसम है, केमिस्ट्री बहुत है, जुड़ाव है, जुड़े हुए हो, जैसे दिल से दिल जुड़ता है, शरीर से शरीर जुड़े ना जुड़े गाइज, दिल से दिल जुड़ी जुड़ी हुई है, आत्मा से आत्मा जुड़ी हुई है। एक ऐसा धागा है जो टूट नहीं सकता, प्यार का धागा, भरोसे का धागा जो भी है, है ना। तो अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, मिररिंग वाली एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। अ, ईश्वर कह रहे हैं कि एक दूसरे में देखिए, अगर आप इस पिक्चर को देखोगे, है ना, तो एक, एक लेडी यहाँ पर है, एक लड़की यहाँ खड़ी है जिसने एक मास्क को उतार कर फेंका हुआ है, एक मास्क को वो देख रही है। इसका मतलब है हर जगह पर आपको देखना, हर जगह पर आपको महसूस करना, आप भी बिल-, बिल्कुल ऐसा ही कर रहे हो, है ना। आपको अपने चेहरे में इनका चेहरा नजर आता है, आपको हर वक्त इनका ख्याल आता है, वही एनर्जी आपके पर्सन की भी है, यानी कि अपने आप में, अपने अक्स में ही आपको देख रहे हैं। मिररिंग वाली एनर्जी, प्रोजेक्शन वाली एनर्जी यहाँ पर नजर आती है। मतलब बंधन होते हुए भी देखिए यहाँ पर इस लेडी को जो है बेड़ियों से बांधा गया है, है ना। मतलब प्रॉब्लम्स है आप दोनों के रिलेशनशिप में, बहुत प्रॉब्लम्स है पाइल नंबर 2। जकड़न है यहाँ पर, रिश्ता जो है जकड़ा हुआ है, यहाँ पर फ्रीडम नहीं है, you know, एक दूसरे को पाने की फ्रीडम नहीं है, एक दूसरे को प्यार करने की फ्रीडम, आज़ादी आप दोनों को नहीं मिल पा रही। फिर भी जो है बंधनों के होते हुए भी एक दूसरे को भूल नहीं पा रहे हो, एक दूसरे में एक दूसरे को ढूंढ रहे हो। इस तरीके का बहुत ही खूबसूरत बॉन्डिंग आप दोनों के रिलेशनशिप में ऊपर वाले को नजर आ रहा है, जो एनर्जी ऑरेकल कार्ड से निकल कर आया है। दूसरा एनर्जी पेशेंस का आया है, जो बता रहा है कि धैर्य धारण करो, हिम्मत रखो, है ना, अपने आप को टूटने मत दो, इंतजार करो, वेट करो। यहाँ पर कहने का मतलब है अगर आप दोनों का रिश्ता जुड़ना नहीं है तो यहाँ पर यूनिवर्स आपको इंतजार करने के लिए नहीं कहेगी गाइस, समझ रहे हो। रिश्ते में कुछ उम्मीदें हैं, रि-, मतलब इस, इन बेड़ियों को काटा जाएगा, इस जकड़न से जो है आप दोनों को निकाला जाएगा, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे में खोए हुए हो, भूल नहीं पा रहे हो, लेट गो नहीं कर पा रहे हो, है ना। तो अगर आप चाहते हो कि ये रिश्ता आगे बढ़े, अगर आप चाहते हो कि आप दोनों जो है एक दूसरे के साथ हमेशा के लिए मिल जाओ, एक दूसरे को प्यार करो, बंधनों को तोड़कर निकलो, तो इसके लिए इंतजार करने की जरूरत है वक्त के साथ। यानी कि ये डिवाइन टाइमिंग को दिखा रहा है कि वक्त के साथ आपका जो इंतजार है, आपने जो सब्र बनाया है, आपके पर्सन ने जो सब्र बनाया है, इसका फल आप दोनों को मिलने वाला है। तो वेट करने के लिए कहा है। टोटली मतलब इस रिश्ते में अब कुछ नहीं बचा, ऐसा मत सोचो। ये कार्ड ही जो है ऑपोजिट है, समझ रहे हो ना कि इंतजार करो उसके बाद तुम्हें फल मिलेगा। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहती हूँ? तुम्हारा इंतजार ऐसे ही जाया नहीं जाएगा, इंतजार लेकिन करना पड़ेगा। तो पाइल नंबर टू को थोड़ा वक्त लगेगा, ठीक है, इस इंसान के साथ रीयूनियन होने में वक्त लगेगा और लास्ट में जो है फैसला जो है आप दोनों के ही फेवर में आएगा पाइल नंबर टू। ये बात मैं पहले ही टैरोट से निकालूं ना निकालूं, पहले ही मैंने ऊपर वाले का फैसला आपको बता दिया है, ठीक है। जुड़े हुए हो, जैसे कि दो <clears throat> दो आत्मा है ना जुड़ी हुई हुई होती है, उस तरीके से आप दोनों जुड़े हुए हो एक दूसरे के साथ। ये तो एंजल ने आपको मैसेज दिया है, यूनिवर्स ने आपको मैसेज दे दिया है। अब चलिए देखते हैं टैरोट से ये चीज़ें कितनी मैच होती है। पेशेंस और अटैचमेंट का जो कार्ड निकल कर आया है, आप दोनों का कनेक्शन कैसा है। जुदा हो के भी तू मुझ में कहीं बाकी है, वही वाला अटैचमेंट है गाइस, समझ रहे हो कि जुदा हो गए हो फिर भी जो है जुड़े हुए हो। ये जो बेड़िया, ये जो बंधन नजर आए हैं, दो में से एक इंसान को तो किसी ना किसी चीज़ ने जकड़ा है गाइस। कुछ ना कुछ यहाँ पर ऐसा हुआ है कि एक को जाने नहीं दिया गया आपके साथ, आपके पास आने नहीं दिया जा रहा, ठीक है। बेड़िया नजर आई है गाइस आपके रिलेशनशिप में। Wow sun, wow guys, sun, happiness, खुशियाँ। इंतजार करोगे, सब्र करोगे तो सन मिलना है, देख लो। इंतजार का फल मीठा होता है। कुछ देर पहले ही मैंने आपसे कहा था कि इंतजार का फल जाया नहीं जाएगा। देख लो दूसरा कार्ड नाइट ऑफ कप्स, क्या बात है गाइस, वाह। क्या मैसेज देना चाहते हैं आपके person. Wheel of fortune, वाह, डिवाइन टाइमिंग कह रही थी मैं कि डिवाइन टाइमिंग का कुछ नजर आता है, है ना। आपका इंतजार खत्म होने वाला है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी आ गया, वाह गाइस, एक से बेहतर एक बड़े बड़े कार्ड। और थ्री ऑफ पेंटिकल्स, वाह, पॉजिटिव आपके फेवर में है, सारी चीजें आपके फेवर में है गाइस। यहाँ पर जो बेड़िया थी ना, मैंने आपसे कहा था कि बेड़िया नजर आती है, कुछ चीजें हैं जिन्होंने इनको बांध रखा है, है ना। अब उन बेड़ियों के खुलने का वक्त देखिए यहाँ पर आ गया है। डिवाइन टाइमिंग के साथ, कर्मा के साथ जो है थ्री ऑफ पेंटिकल्स आया है, यानी कि दूसरी जगह पर अगर आपके पार्टनर का कार्मिक कनेक्शन था, किसी और के जज्बात में बह गए, किसी और के दायित्व में चले गए, किसी और ने बेड़ियाँ डाल दी आपके और इनके रिश्ते में कि तुम नहीं जा सकते, तुम उसे अपना नहीं सकते, तुम्हें उसे छोड़ना होगा, कस्में वादे, रिलीजन, धर्म, यू नो, जाति भांति, कल्चर, ट्रेडिशन, इन सब का रोना रोकर अगर ऐसी बेड़ियाँ डाली गई है आपके रिलेशनशिप में और आपके पर्सन थर्ड पार्टी के होकर चले गए हैं, तो देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून जो है आपके और आपके पर्सन के बीच से इन दीवारों को भी गिरा रहा है, इन दीवारों को हटा रहा है। ब्यूटीफुल गाइज, बेड़ियाँ कट, क्या चीज़ है कट, समझ रहे हो गाइज। व्हील ऑफ फॉर्चून ये काम कर रहा है आपके लिए। वाह क्या बात है guys. Nine of pentacles, sorry nine of cups, wish fulfilment, wish तो फुलफिल होकर ही रहेगी गाइज, इसे कोई नहीं रोक सकता। आप दोनों की, आप दोनों को खुश होने से, आप दोनों के एक होने से कोई कोई ताकत नहीं रोक सकती। Pile number two, ten of swords. आपके पर्सन के बॉटम की एनर्जी देख लो भाई गाइज, क्या है। जुदा हम हो गए जाना, उफ, जुदा हम हो गए जाना, मगर ये जान लो जाना, कभी मैं याद आऊं तो चले आना, चले आना। King of swords, emperor, temperance, oh my god, देखिए टेम्परेंस आ गया। पेशेंस जो यहाँ पर आया था ना, पेशेंस वाली एनर्जी टेम्परेंस की आई है, हीलिंग वाली एनर्जी टेम्परेंस की आई है। ये भी बता रहा है कि सब्र करो, रुक जाओ, इंतजार करो, जल्दबाजी मत मचाओ, है ना। वक्त के साथ तुम्हारा ही तो है ये इंसान। <laughs> वक्त आने पर तुम्हारा ही है, तुम्हारे लिए ही बनाया गया है। सब्र कर लो भाई, ठंड रख लो, ठंड। थ्री ऑफ कप्स, जबरदस्त थर्ड पार्टी, जबरदस्त थर्ड पार्टी है ये। बेड़िया थर्ड पार्टी का ही किया कराया है। पाइल नंबर टू, आप मानो चाहे आप ना मानो, हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को थर्ड पार्टी के बारे में मालूम ही नहीं है, कुछ लोगों को हो सकता है कि पूरी जानकारी है कि थर्ड पार्टी कौन है, पर यहाँ पर थर्ड पार्टी है। ज़रूरी नहीं है कि कोई इंसान की शक्ल में ही हो, हो सकता है कि खुदगर्जी हो, हो सकता है कि इनका ड्रामा हो, ईगो हो, हो सकता है कि आप दोनों के बीच की गलतफहमियां हो, हो सकता है कि कैरियर को लेकर कुछ मसले हो, है ना। तो कुछ भी हो सकता है। थर्ड पार्टी का शक्ल आप देख लेना, आपके रिलेशनशिप में थर्ड पार्टी कौन है। और आ गया हमारा दूसरा धमाकेदार कार्ड, सिक्स ऑफ कप्स। ये हुई ना बात गाइज। और बेड़िया बंधन देख लो, एट ऑफ सोर्ड्स।
बेड़िया और बंधन, एट ऑफ सोर्ड्स, आंखों पर पट्टी, यहाँ पर भी देख लो आप, हाथ पर बेड़िया बांधी है, पैरों पर बेड़िया बांधी है, बांध कर रखा है इस इंसान को, फिर भी आपकी तरफ आने की चाहत, आपको देख रहे हैं, आपके अपने शकल में, अपने चेहरे पर अपना आपका चेहरा देख रहे हैं, आपको महसूस कर रहे हैं। सिक्स ऑफ कप्स यहाँ पर वही आया है। और यहाँ पर देखिए एट ऑफ सोर्ड्स, हाथों पर बंधन है, है ना, आंखों पर पट्टियाँ है, कान से कुछ नहीं सुन रहे, पैरों पर बेड़ियाँ है, चील कौवे जैसे नोच कर खाने की कोशिश कर रहे हैं, आगे बढ़ने नहीं दे रहे। तो बिल्कुल बंधन है गाइज, बंधन तो बहुत सारे हैं आपके रिलेशनशिप में, पर प्यार इतना गहरा है ना गाइज, प्यार इतना अटैच्ड है। देखिए सिक्स ऑफ कप्स, सेम वही एनर्जी आई है, सॉरी यहाँ पर है। प्यार इतना गहरा है ना कि चाहे जितनी भी बेसब्री क्यों ना हो, जितना भी इंतज़ार करना क्यों ना पड़े, है ना, जितना भी भूलने की कोशिश क्यों ना करे, है ना, ये नहीं होगा ना आप कर पाओगे ना आपके पर्सन से हो पाएगा। ये हो ही नहीं सकता कि एक दूसरे को भूल जाओ, never, impossible, it's impossible. Pile number two, तो लेट्स स्टार्ट योर रीडिंग। देखते हैं साइन और एलिमेंट पर आज क्या क्या निकल कर आया है। तो लियो की एनर्जी आज जबरदस्त है, एरीज की एनर्जी जबरदस्त है, सेजिटेरियस की एनर्जी भी माशाअल्लाह सुभान अल्लाह जबरदस्त है। यानी कि तीन मेजर अरकाना से बड़े कार्ड्स निकल कर आए हैं। इसके अलावा कप की energy, water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि। उसके बाद गाइज यहाँ पर नजर आया है air sign, Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला और कुंभ राशि फायर साइन से बस लियो की एनर्जी स्ट्रांग निकल कर आई है। तो साइन और एलिमेंट पर सिर्फ हम आ, फिक्स नहीं रहते हैं, हम सिचुएशन को भी देखेंगे गाइस, ठीक है। तो इस रिश्ते में जैसा कि पूरा नजर आया है कि जो जुदाई हुई है, जुदा हम हो गए जाना, मगर ये जान लो जाना, कभी मैं याद आऊं तो चले आना, चले आना। जी हाँ, आने का वो वक्त भी आ गया है, वो रिटर्न बैक का जो एनर्जी है थ्री ऑफ पेंटिकल्स वो भी आ गया है कि जैसे गए हैं वैसे ही अब आना है, उल्टे मुंह लौट कर आना है, उल्टे पैर जो है लौट कर आपके पास इस इंसान को आना है। यानी कि समझ में आ रहा है कि ये बेड़ियाँ जो है थर्ड पार्टी का किया कराया है। Three of pentacles, three of cups, किसी और के साथ दोस्ती कर लेना, किसी और के साथ रिश्ते में चला जाना, अफेयर कर लेना, या फिर किसी के साथ मैरिज कर लेना, या फिर किसी के साथ एंगेजमेंट कर लेना, वादा आपके साथ करना, प्यार आपके साथ करना, रिश्ते में आपके साथ रहना और लास्ट मोमेंट में आकर वादा खिलाफी करना और किसी और के साथ जाकर पार्टनरशिप कर लेना, किसी और के साथ दोस्ती कर लेना, किसी और की बातों को मान लेना, किसी और की बातों को सुन लेना, किसी और के साथ मौज मस्ती कर लेना, सेलिब्रेट कर लेना, और ये सारी चीज़ें बनी है कारण आप दोनों के जुदाई के पीछे, समझ रहे हो। तो थर्ड पार्टी ने बहुत बुरा हाल बनाया है आप दोनों का यहाँ पर, ठीक है। पर अभी यहाँ पर नजर आता है कि थर्ड पार्टी के इशारों पर चलने के बावजूद ये इंसान अब खुश नहीं है, बिल्कुल खुश नहीं है, क्योंकि टेम्परेंस आया है और टेम्परेंस को घेरा हुआ है एम्परर की इस एनर्जी ने और किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में। अब मैं आपको बताती हूँ कि इन कार्ड्स का मतलब क्या है। एक ऐसा इंसान जो हील नहीं हो पा रहा, जो आपके और इनके इस कनेक्शन को, जो अटैचमेंट का कार्ड आया है ना, यानी कि दिल में घुसे हो आप, इस इंसान के दिल में बसे हो आप, तो वो उस चीज़ को ना, ये उस चीज़ से ये छूट नहीं पा रहे हैं, उस चीज़ से ये अपने आप को निकाल नहीं पा रहे। इस कदर जो है आपके बंधनों में ये इंसान, आपके ख्यालों में ये, भले ही बेड़िया किसी और ने पाँव पर डाली है, पर दिमाग और दिल में जो बेड़िया है वो आपकी है, समझ गए। इस तरीके का गहरा कनेक्शन है। तो देखिए टेम्परेंस बता रहा है कि ये इंसान बहुत दुखी है, बहुत तकलीफ में है, बहुत दर्द में है। हो सकता है कि इनकी हेल्थ पर भी इस चीज़ का, आप दोनों का जो सेपरेशन हुआ है ना, उससे इनके स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ा है। ये इंसान कहीं ना कहीं बहुत तकलीफ महसूस करते हैं, या तो ये तकलीफ दिल का है या फिर शरीर तक इस तकलीफ का असर इनके शरीर तक हो चुका है। बहुत बहुत, या ये इंसान ना आ, आपको जैसे निकाल ही नहीं पा रहे, लेट गो कर ही नहीं पा रहे। ये इंसान सब्र बनाए हुए, पेशेंस बनाए हुए है, अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहे कि मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ, तुम्हारे बिना मैं खुश हूँ। पर हकीकत ये है कि किंग ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर आया है, एम्परर की एनर्जी आई है, जो बता रही है कि इन्होंने जो है अपने इस दर्द को इन दो एनर्जीज के पीछे छुपा कर रखा है। यानी कि ये होता है पत्थर दिल, किंग ऑफ सोर्ड्स हमेशा पत्थर जैसा होने का एनर्जी होता है, और एम्परर होता है चुप्पी साधने का एनर्जी, यानी कि मैं चुप भी हूँ, मैं खामोश भी हूँ, मुझे तुम्हारी फिक्र भी नहीं है। और अंदर ही अंदर ये खुद कितना तड़प रहा है, ये इंसान खुद कितना जल रहा है, कितनी जलन में है, ये आपको कहाँ से नजर आएगा गाइस, क्योंकि ये तो देखिए छुप चुका है, इनकी खामोशी के पीछे इनका ये दर्द जो है छुप चुका है। ये आपको बिल्कुल एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, ये इंसान आपको कुछ भी नहीं बता रहे हैं। अंदर ही अंदर तड़प, अंदर ही अंदर जलन, अंदर ही अंदर अकेलापन, अंदर ही अंदर जो है, अ, हील होने की कोशिश, अंदर ही अंदर जो है खुद, खुद जो है खुद को मिटा रहा है, खुद जो है खुद को खोता जा रहा है। इस तरीके का दर्द ये इंसान महसूस कर रहा है आपके साथ हुए इस सेपरेशन की वजह से, ठीक है। क्योंकि कोशिशें कितनी है, नाकामयाब कोशिशें कितनी है। देखिए ये कार्ड ही बता रहा है कि इन, इस इंसान का और आपका रिश्ता इतना गहरा है ना गाइज, इतना गहरा है कि इन्होंने थर्ड पार्टी के पास जाकर देख लिया, इन्होंने फोर्थ पार्टी के पास जाकर देख लिया, इन्होंने हर पार्टी के पास जाकर देख लिया, कहीं से भी जो है इनको वो सुकून नहीं मिल रहा, इनको वो प्यार नहीं मिल रहा, इनको वो भरोसा नहीं मिल पा रहा। ये इंसान बिल्कुल आपकी ही यादों में है। यहाँ पर फिर से जो है अटैचमेंट वाली एनर्जी, सिक्स ऑफ कप्स, यानी कि भूल नहीं पा रहे, अपने इतिहास को नहीं भूल पा रहे, इतिहास दोहराना चाहते हैं। पाइल नंबर टू अपना इतिहास दोहराना चाहते हैं ये आपके साथ, आपके साथ इन पलों को फिर से जीना चाहते हैं, मोमेंट टू मोमेंट आपके साथ जीना चाहते हैं, कर नहीं पा रहे हैं तो यादों में है, है ना। आपके साथ ये चीज़ें वो हकीकत में कर नहीं पा रहे, आपसे मिलना, आपको छूना, आपके साथ बातें करना, आपके साथ घूमना फिरना, आपके साथ एक अच्छा वक्त बिताना, ये सारी चीज़ें इनके यादों का हिस्सा बनकर रह गई है और इन यादों को ये फिर से जीना चाहते हैं। आपको यही मैसेज दे रहे हैं guys that I am thinking about you all the time, मैं तुम्हारे बारे में ही हर पल, हर वक्त, हर घड़ी सोचता रहता हूँ या फिर सोचती रह-, सोचती रहती हूँ। तुम्हें भुलाना मेरे बस की बात नहीं है। You are my past, you are my history and you are my love. तुम ही मेरा कल थे, तुम ही मेरा आज हो और तुम ही मेरा भविष्य हो, तुम ही मेरा प्यार हो। तो इस तरीके से जो है ये इंसान।
आपसे जुदा होकर भी जुदा नहीं हो पा रहा है गाइज। देखिए नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी आई है, ये इंसान आप में ही वो सारी चीज़ें देख रहा है। अब जाकर अब जाकर जो है ये इस इंसान को थर्ड पार्टी में इंटरेस्ट नहीं है, अब जाकर इस इंसान को थर्ड पार्टी बोझ लगने लगी है, अब जाकर इनको लग रहा है कि बेकार मैंने जो है थर्ड पार्टी के मैं इशारों पर चल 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 पड़ा, या फिर मैंने उनकी बातें मान ली, चाहे वो दायित्वों के नाम पर हो, चाहे वो बेड़ियों के नाम पर हो, फैमिली के नाम पर हो, है ना, कास्ट के नाम पर हो, तो वो अपनी खुशियाँ यहाँ पर नहीं ढूंढ पा रहे हैं, इनको मिल नहीं पा रहा। अगर ये थर्ड पार्टी में खुश होते गाइस तो यहाँ पर टेम्परेंस यानी कि दर्द वाली एनर्जी निकल कर नहीं आती, आइसोलेशन वाली, अकेलेपन वाली एनर्जी निकल कर नहीं आती, और यहाँ से थर्ड पार्टी को छोड़कर आने की चाहत नज़र नहीं आती। अगर ये इस कनेक्शन में खुश होते तो, समझ रहे हो, तो ये इन बेड़ियों को तोड़ करना आपकी तरफ आना चाहते हैं। इनको पार्टनरशिप अगर चाहिए तो आपके साथ चाहिए। इनको पता है कि पार्टनरशिप आपके साथ कर ली, आपके साथ रिश्ते में वापस आ गए तो इनको जो है इनका सब कप भर जाएगा, इनकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाएगी। ये इंसान, इसका मतलब ही यही है ना कि ये खुश नहीं है आपके बिना, है या नहीं? विशेष मांग रहे हैं, प्यार वापस कर दो, प्यार वापस दिला दो, जो गलतियां हुई उसे सुधार कर जो है मुझे अपने प्यार को पाना है, हासिल करना है, मैं कर नहीं पा रहा, मेरी मदद कर दो। तो मदद मांग रहे हैं ऊपर वाले से आपके पर्सन, समझ रहे हो गाइज? मैं आपसे इतने सीधे शब्दों में मैं आपसे हर चीज़ बताती हूँ गाइस, ताकि आपको समझ में आए कि ये इंसान की भावना कैसी है, ये इंसान आपसे क्या कहना चाहता है, ये इंसान आपको बताना कहा क्या चाहता है। तो थर्ड पार्टी के साथ जो है यहाँ पर रिश्ता टूटता हुआ मुझे नजर आया है और टेन ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर आया है guys, ten of swords, oh my god, soulmate ही है ये, मुझे लग रहा है कि सोलमेट है, लवर्स का कार्ड, ओ माय गॉड, देखिए यहाँ पर लवर्स, यहाँ पर टू ऑफ कप्स साथ साथ यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स भी है। ये तो 90% रीडिंग आज के सेकंड नंबर की जो है पाइल नंबर टू की, ये सोलमेट के लिए है। कुछ लोगों के लिए टेन परसेंट कार्मिक भी है, क्योंकि यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स भी आया है गाइस, ठीक है। इस कार्ड को बॉटम में आया कार्ड है ये, इसे नज़रअंदाज नहीं कर सकते हम, ठीक है। तो कुछ टेन परसेंट लोगों के लिए कार्मिक भी है, क्योंकि धोखा हुआ है। धोखा तो सोलमेट वाले भी कर जाते हैं भाई, है ना, पर मजबूरी में करते हैं, यू नो, मजबूर होकर करते हैं। पर यहाँ पर जो टेन ऑफ सोर्ड्स आया है गाइज, ये इस इंसान की ओवरऑल एनर्जी है जो बता रही है <clears throat> कि क्यों दिल में दर्द है। यहाँ पर जो दिल में दर्द नजर आ रहा है, जिसे ये सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को बदलने की कोशिश कर रही है, हीलिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, बीमार तक ये इंसान पड़ गया है, बीमार तक हो चुका है ये इंसान, इन दर्द से निकल नहीं पा रहा। तो इसके पीछे की वजह टेन ऑफ सोर्ड्स भी है, ठीक है, कि धोखा हुआ है इस रिश्ते में, ज़बरदस्त धोखा आपको मिला है, ज़बरदस्त बैक स्टेबिंग हुई है, ज़बरदस्त झूठ बोले गए हैं, रिश्ते को तार तार किया गया है, रिश्तों पर खून मतलब खंजर डाले गए हैं, पीछे से वार हुआ है, है ना, कुछ लोगों के साथ मिलकर आपको अकेला कर दिया गया है, है ना, वो नज़र आता है। तो जो धोखा इनको आपकी आपकी तरफ आपसे जो इन्होंने धोखा किया है, है ना, उसी बेवफाई का जो है यहाँ पर टिट फॉर टैट हो रहा है, यहाँ पर खामियाजा भुगत रहे हैं। दैट दे थिंक, ये सोच रहे हैं कि मैंने जो किया है ना, मैंने जो किया शायद उसे मैं भले ही कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा, यानी कि खुद को माफ़ नहीं कर पाना, खुद उन एहसासों से गुजरना, जो धोखा आपको मिला है उन धोखे को खुद जो है फील कर पाना कि मैंने बुरा कर दिया, मुझसे अच्छी चीज़ें नहीं हुई, मैं एक दगाबाज हूँ, मैं एक धोखेबाज हूँ, है ना। तो उन चीज़ों का एहसास, रिग्रेट और टेम्परेंस ने ही इस रिग्रेट को करवाया है, ऊपर वाले ने ही ये एहसास इनको करवाया है, ठीक है। ये बहुत बुरे कंडीशन में कहीं ना कहीं उम्मीद भी खो चु-, खो चुका है, है ना, कि रिश्ता एंड हो चुका है, रिश्ता ख़त्म हो चुका है, रिश्ते का दी एंड हो चुका है, है ना। अब उम्मीदें शायद बची नहीं है वापस जाने की, वापस पाने की, मेरा शायद सपना अधूरा रह जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये इंसान नाउम्मीद भी है गाइस, समझ रहे हो। बहुत ज़्यादा रिश्ते के टूटने का गम है इस इंसान को। ये इंसान सिर्फ उस वक्त का इंतज़ार कर रहा है कि आप दोनों के बीच में सब कुछ अच्छा हो जाए। देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून आया है, pile number two. Wheel of fortune बता रहा है कि इस इंसान को भी उस वक्त की तलाश है, डिवाइन टाइमिंग का ये इंसान इंतज़ार कर रहे हैं। इनको पता है कि कर्मा काम करेगा, इनको पता है कि एक ना एक दिन जो है इनको इस दर्द से छुटकारा मिल जाएगा, एक ना एक दिन आप दोनों का अच्छा वक्त आएगा, एक दोनों एक दिन जो है ये इन बेड़ियों को खोलकर आपकी तरफ आ जाएंगे, आप दोनों का मिलन हो जाएगा, आप दोनों का रीयूनियन हो जाएगा, आप दोनों का रिकॉन्सिलेशन हो जाएगा। ये उम्मीद इस इंसान ने नहीं छोड़ी है। अभी ये अपने आप को भले ही बहुत ज़्यादा बेबस और लाचार महसूस कर रहे हैं, क्योंकि देखिए एट ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स आया है, तो एट ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि ये ज़बरदस्त कोशिश कर रहे हैं you know इन बंधनों से निकलने के लिए, इन दायित्वों से निकलने के लिए, इन, इन, इन लोगों के बीच से, इन लोगों के चुंगल से, इन लोगों के हाथों से निकलने की इंसान बहुत चाहत रखते हैं। एट ऑफ सोर्ड्स से निकलना चाहते हैं गाइज, ट्रैप्ड किया गया है, ट्रैप्ड हुए हैं, फंसे हुए हैं, है ना, निकलने की चाहते हैं पर निकलने नहीं दिया जा रहा, यही है इसका मतलब। यहाँ पर अटैचमेंट ने भी यही बताया था कि अटैचमेंट कुछ लोगों की तरफ भी इनका हो सकता है। आप जो है कोशिश कर रहे हैं पर हो नहीं पा रहा इस इंसान से। तो बहुत ज़्यादा ओवरऑल एनर्जी में इनकी जो निकल कर आई है वो है एट ऑफ सोर्ड्स प्रॉब्लम्स को दिखा रही है, टेन ऑफ सोर्ड्स गिल्ट को दिखा रहा है, रिग्रेट को, पछतावे को दिखा रहा है, नाउम्मीदी को दिखा रहा है। पर कहीं ना कहीं जो है ये इंसान अभी भी उम्मीद कर रहा है कि एक दिन जो है आप दोनों के ही फेवर में हक होगा, आप दोनों का किस्मत फिर से घूमेगा, आप दोनों फिर से मिलोगे, आप दोनों की इच्छाएं पूरी होगी, इनको इनका खोया हुआ प्यार वापस मिल जाएगा, इनका और आपका सेलिब्रेशन होगा, आपके साथ ये इंसान अच्छा पल बिताना चाहते हैं, खुश होना चाहते हैं। They want to come back and celebrate with you. Third party से उब चुका है ये इंसान, थर्ड पार्टी से थक चुका है ये इंसान, सेलिब्रेशन इनको आपके साथ चाहिए। ये, ये प्याला जो है ना, ये प्यार का प्याला ये आपको ऑफर करना चाहते हैं गाइस। तो बहुत ज़्यादा रीयूनियन की ख्वाहिश है यहाँ पर है गाइज। देखिए नाइट ऑफ कप्स आया है जो बता रहा है कि इंसान बहुत जल्द आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करेगा। Knight of cups long distance को भी दिखा रहा है, नाइट ऑफ कप्स जो है प्यार के दूर होने को भी दिखा रहा है कि ये इंसान दूर चला गया था, आपसे बहुत दूर हो गया था, इमोशन से दूर हो गया था, फीलिंग से दूर हो गया था। ये इंसान जो है खुद गया था और खुद ही जो है वापस रिटर्न बैक भी हो रहा है। और ये है इनका मैसेज आपके लिए that I am coming with love. मैं प्यार लेकर आ रहा हूँ, तुम्हें प्यार देने के लिए आ रहा हूँ, तुमसे मिलने के लिए आ रहा हूँ, तुम्हें प्यार से भरने के लिए आ रहा हूँ। So they are coming back and they want to come back. समझ गए? ये आना भी चाहते हैं और ये आ भी रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि हमें नाइन ऑफ कप्स मिला है जो बताता है कि इनकी इच्छाएं पूरी होने वाली है। कप्स की एनर्जी प्यार को दिखा रही है, नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी प्यार को दिखा रही है, थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी प्यार को दिखा रही है, सिक्स ऑफ, हर तरफ तो कप ही कप है गाइज, हर तरफ तो प्यार ही प्यार है इस इंसान की मैसेजेस में आपके लिए, है ना। तो दैट्स वाई जो चाहत यहाँ पर ये रख रहे हैं वो चाहत यहाँ पर फुलफिल हो रही है, पूरी कर रहा है यूनिवर्स, इनको दे रहा है वो जो ये पाना चाहते हैं। समझ रहे हैं? क्योंकि जब तक इनको ये नाइन ऑफ कप्स और ये सिक्स ऑफ कप्स वापस नहीं मिलता, दिस पर्सन इज इनकम्प्लीट, ये इंसान अधूरा है। और मेजर अरकाना से एक बहुत बड़ा कार्ड आया है जो है हमारा पहला कार्ड, सबसे धमाकेदार कार्ड, एनर्जी सन की एनर्जी, लियो की एनर्जी, जो बता रही है कि ये खुशियां आप दोनों को मिलनी है। ये इंसान खुश होने के लिए और आपको खुश करने के लिए ये इंसान रिलेशनशिप का ऑफर लेकर, प्यार का ऑफर लेकर, फैमिली का ऑफर लेकर, ट्रैवलिंग का ऑफर लेकर, कम्युनिकेशन का ऑफर लेकर, कॉल का ऑफर लेकर, कुछ ना कुछ ऑफर लेकर ये इंसान जो है आपकी ज़िंदगी में वापस भेजा जा रहा है। यूनिवर्स इनको वापस भेज रही है। समझ गए? ये फैसला आपके पर्सन का नहीं है। ये मैसेज जो निकल कर आया है ये आपके पर्सन का मैसेज बिल्कुल नहीं है। बाकी सारे उनकी एनर्जी है, वो क्या सोच रहे हैं, किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं, पर ऊपर वाले का फैसला है ये दो energy guys, wheel of fortune और सन की एनर्जी। यानी कि जिस चीज़ को आप भुला नहीं पा रहे, जिस, जिस रिलेशनशिप को आप ना निकाल नहीं पा रहे हो आप दोनों, वो चीज़ें जो है वक्त के साथ आपको मिल जाएगी। यानी कि फॉर्चून, डिवाइन टाइमिंग, क्लाइमैक्स जिसे हम कहते हैं, है ना, वक्त का पहिया, व्हील ऑफ फॉर्चून, है ना, ये घूम रहा है ताकि आप दोनों की ज़िंदगी में खुशियां आ जाए, आप दोनों खुश हो सको, आप दोनों को वो सारी चीज़ें मिल सके जो अभी आपको मिल नहीं रही। पर इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। पेशेंस रखो, धैर्य रखो, जल्दबाजी मत करो, है ना, दुखी मत रहो और इस डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार करो। पॉजिटिविटी यहाँ पर आनी है, अभी बाकी है गाइस, समझ गए? तो गाइस ये तो वो रहे वो मैसेजेस जो मैंने निकाले हैं टैरोट से और एंजल की तरफ से। चलिए अब मैसेज फ्रॉम योर पर्सन की रीडिंग है, तो हैंड रिटन मैसेज तो निकालना ही पड़ेगा, बताना ही पड़ेगा। देखते हैं यहाँ पर जो निकल कर आया है वो क्या इन मैसेज से मैच होती है। <clears throat> तुम क्यों नहीं समझती मुझे? तो ये बेड़िया बंधन जो मैं आपसे कह रही थी ना, जो बेड़िया बंधन आया है, है ना, तो इसी के वजह से शायद ये इंसान आपकी ज़िंदगी से गायब हुआ है, शायद इसी वजह से ये इंसान चुप है, खामोश है, पत्थर बना हुआ है। तो ये कह रहे हैं कि मेरी मजबूरियों को समझो। क्यों नहीं समझ रहे हो तुम मेरी मजबूरियों को? मेरी तकलीफ तुम्हें दिखाई क्यों नहीं देती? मेरी प्रॉब्लम्स तुम्हें क्यों नहीं दिखाई देती? मेरा प्यार तुम्हें क्यों नहीं दिखाई देता, है ना। तो आपसे कुछ समझदारी की उम्मीद रख रहे हैं। दो मैसेज साथ में आए हैं, कीप स्माइलिंग ऑलवेज, कह रहे हैं कि हमेशा हंसते रहो, हमेशा मुस्कुराते रहो, ठीक है। आपसे मुस्कुराहट की चाहत मांग रहे हो, सकता है कि इनको आपकी स्माइल पसंद हो, है ना।
क्या तुम्हें मेरी याद आती है या भूल चुके हो? तो खुद तो आपको याद कर रहे हैं, देखिए सिक्स ऑफ कप्स है ना, आपको नहीं भूल पा रहे हैं। तो ये सवाल आपको दागा है कि क्या तुम मुझे भूल गए हो या मेरी याद आती भी है, हाँ, या भूल चुके हो, क्योंकि ये नहीं भूल रहा आपको, है ना। <laughs> सिक्स ऑफ कप्स भूल, भूल सकता ही नहीं, हो ही नहीं सकता। चलिए one more, you are bold and beautiful. आपको बहुत स्ट्रांग मानते हैं, बहुत खूबसूरत भी इंसान मानते हैं। इनकी नज़रों में आप जो है बहुत बोल्ड हो, बहुत स्ट्रांग हो गाइज, बहुत स्ट्रांग हो। मैं, मेरी गलतियां माफ़ी के लायक नहीं। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है निकल कर। ये कह रहे हैं कि मैंने जो भी किया, जो भी गलत मैंने तुम्हारे साथ किया, शायद ये माफ़ी के लायक नहीं है। तो कुछ, अ, जानते हैं, है ना, ये जानते हैं, इनको पछतावा है, इनको रिग्रेट है कि जो भी हुआ है वो मेरी कमी कमज़ोरी की वजह से हुआ है, वो, वो मेरे स्टैंड ना ले पाने की वजह से हुआ है, वो मेरा साथ ना दे पाने की वजह से हुआ है। तो अपने आप को गलत भी मान रहे हैं और कहीं ना कहीं पछतावा इस इंसान को डेफिनेटली है गाइस। चलिए one more, pure love for you. ढेर सारा प्यार, जो प्योर लव होता है, दिल से निकला हुआ प्यार होता है, वो ये इंसान आपके लिए भेज रहा है। सो दूर से ही सही गाइस, मैसेज के ज़रिए ही सही, this person is sending you lots and lots of pure love आपको भेज रहे हैं। आप इसे एक्सेप्ट कीजिए गाइस, ठीक है, एक्सेप्ट कीजिए और इनकी गलतियों को माफ़ कीजिए, क्योंकि ये कह रहे हैं कि मेरी गलतियां शायद माफ़ी के लायक नहीं है, तो आपको इन्हें माफ़ करना है। जो भी किया है, जो भी किया है भूल जाओ गाइस, ठीक है, भूल जाओ और माफ़ कर दो ताकि ये जल्द से जल्द हील हो सके। आपकी माफ़ी इनको हील करेगी गाइस, ठीक है, आपकी माफ़ी इनको आगे बढ़ने में मदद करेगी। तो गाइस ये थी वो चीज़ें जो निकल कर आई है। मुझे नज़र आ चुका है कि बहुत जल्दी, आ, आप दोनों की ज़िंदगी में, आ, खुशियाँ आएगी, पर थोड़ा वक्त लगेगा, थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। डिवाइन टाइमिंग है और जैसे ही आपने सब्र कर लिया वैसे ही जो है आपके और आपके पर्सन का रीयूनियन होगा, क्योंकि सन जो है खुशियाँ लेकर आ रहा है, सन क्लैरिटी लेकर आ रहा है, सन जो है बंधनों को तोड़ रहा है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर जो है आप दोनों को अब मिलने वाली है, ये चुप्पी हटने वाली है और ये इंसान जो है इस पत्थर से, you know, इस पत्थर की एनर्जी से निकल कर आपको अपना दर्द दिखाने के लिए आ रहा है, आपको अपना प्यार बताने के लिए आ रहा है, जताने के लिए आ रहा है गाइज। तो गाइज ये थी आपकी messages from your person. I hope आपको इनकी भावनाएं समझ में आई है। अ, मैं चाहूँगी कि आप भी इनको कुछ समझने की कोशिश करो कि क्यों ये, ये इंसान ऐसा हुआ है, क्यों बदला है, कि क्यों ये इंसान गया है। इन चीज़ों को थोड़ा सा समझने की आपको भी कोशिश करनी है, यानी कि इनकी मजबूरियों को, इनकी प्रॉब्लम्स को आपको थोड़ा सा समझना है गाइस, ठीक है। इतना कहते हुए गाइस अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।